हाय प्यारे साथियों, कैसे हो? मैं आशा करता हूँ कि आप सभी मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में सभी व्यस्त होंगे। आज आपको रीजनिंग का सेकंड पार्ट करवाया जा रहा है, जिसमें रीजनिंग के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए गए हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब लाइक आपको जरूर करना है। आपके सामने जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो इस प्रकार होने वाला है। आपके लिए क्वेश्चन दे रखा है, सेमा जगदीश की बहू है, विष्णु की भाभी है, अर्जुन जगदीश का पुत्र है और विष्णु का अकेला भाई है। तो सेमा और अर्जुन के बीच क्या संबंध हो जाएगा, इसके बारे में आपको डिटेल से जानना है। इसमें दे रखा है, सबसे पहले हम जगदीश को उठा लेते हैं इसमें, तो जगदीश को जैसे बता देते हैं। इसके बाद इसके दो पुत्र हैं, जिसका एक का नाम जगदीश है, एक का नाम तो अर्जुन है और एक का नाम विष्णु है, ठीक है, ठीक है, यानी एक तो अर्जुन हो जाएगा और एक विष्णु हो जाएगा, ठीक है। अर्जुन की जो सेमा इसकी भाभी है, ये क्या हो जाएगी इसकी भाभी, कौन, सेमा, यानी इसकी तो ये भाभी हो जाएगी और इसकी ये पत्नी हो जाएगी। तो इसके अंदर यही पूछा गया है कि सेमा अर्जुन की क्या लगेगी, तो इसमें हो जाएगा पत्नी, यानी पत्नी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पत्नी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको करना है, ठीक है। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो अच्छा है, उसे भी आपको ध्यान से करना है। इसके अंदर इसको आपको सिंपल क्वेश्चन है, ये सिर्फ रिलेशन में, इसमें कुछ नहीं करना। इसमें ए का अर्थ योग दे रखा है, सी का अर्थ गुणा दे रखा है, एफ का अर्थ घटाना होता है तो बी का अर्थ डिवाइड होता है, तो इसको इनकी जगह इसको रखना है और आपको हल करना है। जैसे हम कर देते हैं एक बार, थ्री लिखना है, थ्री के बाद में ए दे रखा है तो ए का अर्थ कितना दे रखा है, योग दे रखा है, ठीक है। उसके बाद आठ लिख देते हैं, उसके बाद कितना है, बी दे रखा है तो बी का मतलब क्या हो रहा है, बी का मतलब हो रहा है इसमें बटा, यानी डिवाइड, डिवाइड को हम एक बटा दो में लिख देते हैं, ठीक है। इसके बाद में दे रखा है सी, सी का अर्थ गुणा होता है तो गुणा लिख देते हैं। इसके बाद में चार है तो चार उतार देते हैं। इसके बाद में दे रखा है एफ, एफ का मतलब होता है घटाना तो घटा देते हैं और नाइन लिख देते हैं, ठीक है। इसको अपन हल कर देंगे, आंसर आ जाएगा। जब इसको अपन इससे काट देंगे तो चार बार कट जाएगा और इसमें हो जाएगा थ्री प्लस चार इंटू चार माइनस नाइन, ठीक है। इन दोनों को गुणा करेंगे तो सोलह हो जाएगा, प्लस थ्री करेंगे और माइनस नाइन कर देंगे तो कितना बच जाएगा, दस बच जाएगा। यही अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको आपने जमा दिया, अगर आपने चिन्हों को सही तरीके से ऐड कर दिया तो आपका आंसर एकदम राइट आ जाएगा, कोई डरने की बात नहीं, ठीक है। इसके बाद में आपके सामने जो नेक्स्ट क्वेश्चन होने वाला है वो अच्छा क्वेश्चन होगा और नेक्स्ट पेज पे होगा, ठीक है। इसका आंसर आपको दस बता ही दिया हमने। अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है एन पुत्र है एम का, एल पुत्री है ए की, ई बुआ है डी की, एच पुत्र है तो आपको ई, तो एच और एन में क्या संबंध हो जाएगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें एच क्या लगेगा एन का, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है।
इसमें दे रखा है एन, एन है जो पुत्र है एम का, यानी एम लिख लेते हैं सबसे पहले, एम पुत्र नीचे आता है, आपको पता है इस चीज़ का, ठीक है, यानी एन पुत्र है एम का, ठीक है। एल पुत्री है ए की, एल पुत्री है ए की, यानी ए ऊपर आएगा, आपको पता है इस चीज़ का, और एल पुत्री है तो ये नीचे आ जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये पुत्री है ये पुत्र है, ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में क्या करना है, एल पुत्री है ए की, ई बुआ है डी की, यानी ई है जो डी की बुआ है, यानी डी की बुआ है, ठीक है। तो अपन को कुछ नहीं करना है, यानी डी की बुआ है तो ये ऊपर आएगा, आपको पता होना चाहिए, यानी ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो बुआ तो बड़ी होगी ना, ये बुआ है डी की, तो ये नीचे आएगा, पता नहीं कहाँ आएगा ये तो अपन को, ठीक है। इसके बाद में ई बुआ है डी की और एच पुत्र है ई का, यानी एच पुत्र है कोई ई का, तो इसके नीचे लिख देते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद में एच क्या लगेगा एन का, एच क्या लगेगा एन का, एच क्या लगेगा एन का, तो ये भैया ये बहुत नीचे आ गया, तो इसका भांजा लग जाएगा, ये राइट आंसर ये हो जाएगा इसका, यानी भांजा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इन्हीं की तो बहन होगी ना ये, ठीक है ना, इस वजह से ये आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, नेक्स्ट पेज पे होगा क्या, तो नहीं इसी पे ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाते हैं हम। एम और एन बाई है, ठीक है, यानी एम और एन दोनों क्या है भाई है। एल और के बहनें हैं, यानी एल और के ये दोनों बहनें हैं, ठीक है। इसके बाद में एम का पुत्र के का भाई है, यानी एम का कोई पुत्र है जो के का भाई है, यानी एम के का भी पिता हो जाएगा, एल का पिता हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे कुछ भी ले लेते हैं, ये एक्स ले लेते हैं, ठीक है, यानी ये दोनों इसकी बहन यानी इसके हो जाएंगे पुत्र। तो एन एल से क्या रिश्ता हो जाएगा, एन एल का क्या लगेगा, तो चाचा लगेगा, इसका राइट आंसर चाचा यानी अंकल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीनों एक्स और एल और के ये सभी एच एम के हैं, जब एम के हैं सभी तो एल इनका भाई है ही, तो चाचा लगेगा, सिंपल सी बात है बस। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट भी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें दे रखा है कि एन, एन है जो एम का भाई है, ठीक है, यानी कि एन एम का भाई है, यानी एन लिख लेते हैं, ये एम का भाई हो गया। इसके बाद में वाई एम की माता है, यानी दोनों की माता हो जाएगी कौन, वाई हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद में इसके बाद में हो जाएगा जेड है जो वाई का पिता है, यानी जेड वाई का पिता, यानी इससे ऊपर हो जाएगा जेड, ठीक है। ई जेड का पिता, यानी इससे ऊपर हो जाएगा ई। फिर पूछ क्या रहा है ये एन का जेड से क्या रिश्ता हो जाएगा, यानी इस एन का इस जेड से क्या रिश्ता हो जाएगा, तो ये प्लस में था, ये माइनस में था, ठीक है, यानी इसका कन्फर्म नहीं है, ये प्लस है या माइनस, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा पोता, यानी ये इसका पिता हो गया, ये इसका पिता ये हो जाएगा, तो इसका ये इसका पुत्र है तो इसका दादा लगेगा ये, यानी पोता इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पोता इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको थोड़ा करना है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे रहने वाला अच्छा क्वेश्चन होगा, इसके अंदर पोती गलत दे रखा है, इसमें पोता ही होगा, ठीक है, इसका राइट आंसर पोता होगा, ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, रमेश अपने आगे बैठी हुई महिला को बताता है कि वो मेरी पत्नी के पति की माँ की बेटी है, ठीक है, उस महिला का रमेश से क्या रिश्ता है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो इसमें कुछ नहीं करना, सबसे पहले अपन रमेश को लिख लेते हैं, ठीक है, ये रमेश हो गया, यानी आर से इसको बता देते हैं आपको। रमेश अपने आगे बैठी हुई महिला, यानी इसके आगे कोई महिला बैठी है, ठीक है, उस महिला की बात कर रहा है कि वह मेरी पत्नी, यानी इसकी पत्नी, रमेश की पत्नी के पति, यानी स्वयं हो गया ये, माँ की बेटी है, यानी इसकी माँ की बेटी, यानी इसकी माँ की बेटी इसकी बहन हो जाएगी डायरेक्ट ही, यानी इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, बस इतना करने की जरूरत ही नहीं इसमें, यानी इसका राइट आंसर बहन हो जाएगा, ठीक है, ओके। जो कम समय में हो रहा है उसको कम समय लगाओ। ये क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक्स वाई की माता है, जेड वाई की बहन है और डी एक्स का पिता है की माता है। तो इस क्वेश्चन को आपको करना है, यानी होमवर्क इसके अंदर दे रखा है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए होगा, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसमें दे रखा है प्लस का अर्थ गुणा है, प्लस का अर्थ गुणा है, माइनस का जोड़ है, इंटू का अर्थ डिवाइड है, तो डिवाइड का अर्थ घटाना है, तो इसमें आपको हल करना है। इसमें दे रखा है पंद्रह लिख लेना है और इंटू का अर्थ क्या दे रखा है, इंटू का अर्थ दे रखा है भाग, यानी कि एक बटा तीन हो जाएगा, सिंपल। इसके बाद में दे रखा है प्लस, प्लस का अर्थ दे रखा है गुणा कर देते हैं, उसके बाद चार लिख देते हैं। इसमें दे रखा है डिवाइड, तो डिवाइड का अर्थ क्या होता है, डिवाइड का अर्थ माइनस होता है, तो माइनस कर देते हैं और दो अपन लिख देते हैं, ठीक है। इसके बाद में माइनस दे रखा है, तो माइनस का अर्थ क्या होता है, माइनस का अर्थ होता है इसमें प्लस, तो प्लस थ्री कर देते हैं। इसको करेंगे तो पाँच बार का हो जाएगा ये, इसको गुणा चार से कर देंगे, माइनस टू प्लस थ्री, ठीक है। इसको करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, इसको प्लस यूँ आपको कर देना है, ठीक है।
जब इन दोनों को अपन जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा, तेईस हो जाएगा, तेईस माइनस दो, ठीक है, तो इसका राइट आंसर इक्कीस हो जाएगा, ठीक है, यानी इक्कीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको करना है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, ऑप्शन राइट है अपना, इक्कीस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए अच्छा क्वेश्चन है, इसके दो तरीके से आपको बताया जाएगा। इसमें प्रथम पच्चीस सम संख्याओं का योगफल ज्ञात करें, तो इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें दो तरीके से, एक तो आपको n का स्क्वायर प्लस n कर देना है, एक तो इस पर रख के आप करते हैं n का स्क्वायर एन पच्चीस, पच्चीस का उसका छः सौ पच्चीस होता ही है, और n कितना है पच्चीस, तो इसमें पच्चीस और जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा छः सौ पचास। तो अपना राइट आंसर ये भी सही है। अगर दूसरा तरीका आप करना चाहते हो तो आपको पच्चीस लिखना है और पच्चीस में एक प्लस करना है तो छब्बीस, जिसको गुणा करेंगे तब भी अपना छः सौ पचास ही आएगा और राइट आंसर अपना यही हो जाएगा। इस प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग वाले हैं। जो कोडिंग डिकोडिंग वाले क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आपका फर्स्ट क्वेश्चन है वो सिंपल क्वेश्चन है। आगे के जो क्वेश्चन आपके लिए कोडिंग डिकोडिंग के होंगे या किसी अन्य टॉपिक पे होंगे, यानी हमने एक ही दिन में आपको दस क्वेश्चन करवाने का टारगेट रखा है जो एक ही चैप्टर से होंगे। जैसे आज आपको रिलेशन से करवाया कुछ क्वेश्चन, तो आज का टॉपिक यहीं ख़त्म करते हैं। कल से हम आपको कोडिंग डिकोडिंग वाला चैप्टर के बारे में कम से कम दस पंद्रह क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे, ठीक है। डेली आपको एक चैप्टर से दस या पंद्रह क्वेश्चन आपको डेली लिए जा रहे हैं और इसी प्रकार से क्योंकि एक साथ हम सभी चैप्टर को नहीं ले सकते, क्योंकि चैप्टर वाइज ही ले रहे हैं। जो दस क्वेश्चन किसी एक चैप्टर से लेंगे, नेक्स्ट किसी एक दिन चैप्टर से लेंगे। हमने सभी टाइप करके रख रखे हैं कौन कौन से क्वेश्चन उठाने हैं जब तक एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इसलिए वीडियो को आप बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें। आपका धन्यवाद।